हेलो दोस्तों, मैं आज आपको Ravi Kishan के बारे में बताने जा रही हूँ। मेरा नाम मुस्कान है। नमस्ते। Ravi Kishan का जन्म 17 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में उत्तर प्रदेश के जिले जौनपुर में हुआ। Ravi Kishan को आज हिंदी भोजपुरी फिल्मों का सुपरस्टार माना जाता है। दोस्तों, मैं आज आपको यह बताने जा रही हूँ कि Ravi Kishan ने किस तरह से अपनी बॉलीवुड से लेकर भोजपुर तक पहचान बनाई। रवि के पिताजी श्याम नारायण शुक्ला Ravi Kishan के हमेशा ही खिलाफ थे। उनके पिताजी चाहते थे कि वो पंडित बने क्योंकि उनकी जाति पंडित ही थी, पर Ravi Kishan के अंदर कुछ करने का जुनून था। Ravi Kishan बचपन से ही एक कलाकार बनना चाहते थे। शुरुआत में वो रामलीला में लेडीज का रोल किया करते थे। वो बात उनके पिताजी को बिल्कुल पसंद नहीं थी। उनके पिता उन्हें कई बार उस काम के लिए मारा पीटा भी, पर Ravi Kishan नहीं समझे। Ravi Kishan के अंदर कुछ कर दिखाने का जुनून था। एक बार उनके पिताजी ने उन्हें धमकी दी। फिर उनकी माँ बोली कि तुम्हारे पिताजी तुम्हें जान से ही मार देंगे बेटा, अगर तुम ये काम करना चाहते हो तो यहाँ से भाग जाओ, अगर नहीं तो ये काम छोड़ दो। फिर Ravi Kishan मुंबई आ गए। Ravi Kishan के दिमाग में था कि आसानी से मुझे फिल्मों में काम मिल जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। Ravi Kishan कुछ दिन बेकार रहे। उसके बाद उनको एक फिल्म मिली जिसका नाम था पीताम्बर। उस फिल्म में कुछ पैसे मिले। उसके बाद उनकी कुछ फिल्म आई जिसमें से एक फिल्म अक्षय कुमार के साथ थी, जख्मी दिल। उसके बाद कुछ दिन उनको काम नहीं मिला। फिर वो डायरेक्टर राजू के पास काम मांगने के लिए गए। राजू ने उन्हें एक रोल दिया। जब फिल्म पूरी हो गई तो Ravi Kishan पैसा मांगने गए तो डायरेक्टर ने बोला कि एक तो तुम्हें रोल दे, ऊपर से पैसा। वो बात सुन के Ravi Kishan को बहुत बुरा लगा और उन्होंने सोचा कि मुंबई जैसे शहर में कैसे रहूंगा। फिर Ravi Kishan टूट गए। वो दो चार फिल्मों में काम किया। उन्होंने विचार बनाया कि शायद मेरे पापा ठीक ही कहते थे, हीरो बनना इतना आसान नहीं है। उन्होंने एक पल ऐसा सोचा कि मैं अपने गांव जौनपुर चला जाऊं। फिर उनके दिमाग में एक बात आई, एक बार शायद मुझे सीरियल में कोशिश करना चाहिए। उन्होंने संजय खान के सीरियल में श्री कृष्णा का रोल प्ले किया। अब उनको कुछ फिल्मों में काम मिला। जैसे अब कुछ हद तक Ravi Kishan फिल्मों में आया करते थे, पर उनका सुपरस्टार बनने का सपना डूबता नजर आ रहा था। फिर भोजपुरी फिल्म निर्माता किशन जी उनके पास आए, बोला कि हम आपके साथ एक फिल्म बनाना चाहते हैं। सैया हमार। Ravi Kishan ने सोचा कि अब मेरी जिंदगी खत्म है।
अब उन्होंने अपनी माता के कहने पर अपने गांव के लिए वो फिल्म साइन किया। डायरेक्टर ने उन्हें बोला कि आपको हम पचहत्तर हजार रुपए दे सकते हैं। एक फाइट सीन के कारण Ravi Kishan की आधे पैसे काट लिए गए थे। Ravi Kishan की वो फिल्म 2003 में आई। उस फिल्म में भोजपुरी फिल्मों में धमाका मचा दिया। उस फिल्म में 12 करोड़ का बेनिफिट कमाया। वो फिल्म भोजपुरी फिल्मों में काफी बड़ी फिल्म मानी गई। जिस फिल्म को Ravi Kishan ठुकरा रहे थे वो फिल्म उनकी किस्मत बन के आई थी। अब उनको फिल्मों में काम मिलने लगा। सुपरस्टार सलमान खान उनकी एक फिल्म आई जिसका नाम था तेरे नाम। उस फिल्म ने हिंदी फिल्मों में धमाका मचा दिया। देखते देखते वो भी फिल्म सुपरहिट हो गई। अब उन्होंने एक हवा एक सीरियल में काम किया। फिर उनकी एक और फिल्म आई जिसका नाम था पंडित जी बताई न विवाह कब होगी। वो फिल्म भी सुपरहिट हो गई। अब Ravi Kishan ने कुछ पैसे कमाए, फिर उन्होंने पैसों को अपने गांव भेज दिया। उनके पिताजी ने अपनी गिरवी जमीन छुड़वा ली। उसके बाद उनके पिताजी भी Ravi Kishan पर नाज करने लगे। उनको लगा कि शायद मैं ही गलत था। अब तो Ravi Kishan के साथ माता पिता का आशीर्वाद भी था। उनको लगातार हिंदी भोजपुरी फिल्मों में काम मिलने लगा। अब तक उन्होंने सारे सुपरस्टार के साथ काम कर चुके थे। उसके बाद उनको एक फिल्म मिली जिसका नाम था लक। उस फिल्म ने Ravi Kishan की जिंदगी ही बदल दी। उसके बाद उनको काम की कभी कमी नहीं हुई। उन्होंने भोजपुरी, हिंदी, साउथ हर भाषा की फिल्मों में काम किया। 2006 में उन्होंने एक बार सलमान के शो बिग बॉस में भी गए थे। अब तक उन्होंने 150 फिल्मों से ज्यादा में काम कर चुके हैं। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्रीज को ऊपर तक पहुंचाने में Ravi Kishan का बहुत बड़ा हाथ रहा है। आज उनको मल्टी सुपरस्टार का दर्जा मिला है। उनका सम्मान एक बार अमिताभ ने भी महानायक के नाम से किया है। अपनी जिंदगी में उन्होंने बहुत पुरस्कार ले चुके हैं। एक समय ऐसा था कि Ravi Kishan अपने मातृभूमि से इंडियन नेशनल कांग्रेस से जुड़े। Ravi Kishan ने इस मकाम तक पहुंचने के लिए बहुत मेहनत की है। कई बार रवि को ऐसा लगा कि शायद मेरा सपना कभी नहीं पूरा होगा, पर रवि की मेहनत रंग ला गई। आज वो हिंदी भोजपुरी फिल्मों के महानायक माने जाते हैं।